वेरी गुड मॉर्निंग, मेरा नाम राखी है और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं part fifth of the chapter परमाणु और अणु, atoms and molecules. Atoms and molecules के फिफ्थ पार्ट में हम करने जा रहे हैं Atomic Mass, परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान के बारे में डाल्टन ने कहा कि प्रत्येक तत्व में जो परमाणु पाए जाते हैं वो एक विशिष्ट द्रव्यमान लिए होते हैं, पर इन द्रव्यमानों को निर्धारित करना बहुत कठिन है क्योंकि ये इतने सूक्ष्म हैं कि इनके वेट को, इनके मास, इनके द्रव्यमान को ज्ञात करना बहुत कठिन है। इसके लिए रसायन संयोजन के नियमों के द्वारा ही परमाणु के द्रव्यमान ज्ञात किए गए। स्टार्टिंग में, प्रारंभ में जो नेचुरली जो ऑक्सीजन होती है उसके द्रव्यमान का एक बटे सोलहवें भाग को इकाई रूप में मानकर उसी के आधार पर परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात किया जाता था। ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन अन्य तत्वों से क्रिया करके यौगिक बनाती है और इसके द्वारा प्राप्त हुए द्रव्यमान पूर्णांक होते हैं, होल नंबर में होते हैं। लेकिन 1961 से 1961 से परमाणु द्रव्यमानों को ज्ञात करने के लिए सी बारह समस्थानिक को मानक संदर्भ के रूप में स्वीकार किया गया। सी बारह समस्थानिक, समस्थानिक यानी आइसोटॉप। समस्थानिक क्या होता है? प्रकृति में सी बारह, प्रकृति में जो कार्बन है वो सी बारह, सी तेरह, सी चौदह तीन रूपों में पाया जाता है। इनमें से सी बारह की संख्या या सी बारह की मात्रा अधिक होती है, सर्वाधिक मात्रा में सी बारह होता है। इसमें परमाणु क्रमांक होते हैं, कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है और परमाणु द्रव्यमान बारह है। जो नीचे वाली डिजिट है वो परमाणु क्रमांक है, ऊपर परमाणु द्रव्यमान। तो तीनों कार्बन में परमाणु क्रमांक तो समान है सिक्स सिक्स सिक्स, लेकिन परमाणु द्रव्यमान की संख्या बारह, तेरह और चौदह है। तो सी बारह, सी बारह आइसोटॉप को यूज किया गया, मानक संदर्भ के रूप में स्वीकृत किया गया। Then C twelve was chosen as standard reference for the measuring atomic mass universally. ठीक है, तो सी बारह आइसोटॉप को चूज किया गया। किस तरीके से कि सी बारह के अणु को एक तरबूज के समान माना गया। एक तरबूज का मॉडल बनाया मैंने, आप देखिए उसे कि सी बारह को एक तरबूज मानते हैं। तरबूज की जो बारह स्लाइड्स होती हैं, अगर हम तरबूज को इस तरीके से काटें कि उसकी बारह स्लाइड्स निकल जाएं, प्रत्येक स्लाइड को एक यू, यू मतलब यूनिफाइड मास। सी बारह का एक एटम है, सी बारह is equals to twelve A M U. जब हम पढ़ते थे तो उस समय ए एम यू का प्रयोग होता था, Atomic Mass unit. लेकिन अब Atomic Mass unit को International Union of Pure and Applied Chemistry ने Atomic Mass unit को यूनिफाइड मास नाम दिया है। अब कार्बन 12 के मॉलिक्यूल में, अणु में, कार्बन 12 के परमाणु में 12 यू है, ठीक है। जैसे कि एक तरबूज में 12 स्लाइड्स हैं, वैसे ही एक कार्बन के अणु परमाणु में 12 यू है। तो एक यू का मान क्या होगा? Mass of C twelve atom divide by twelve. अगर हमें एक यू का मान ज्ञात करना है तो सी ट्वेल्व के मास में बारह का भाग देकर हम एक यू का मान ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने सभी परमाणुओं का परमाणु द्रव्यमान ज्ञात किया। जैसे हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान एक यू है। एक you means उस तरबूज की एक स्लाइड को मान के चलें, अगर वो एक यू के बराबर है तो हाइड्रोजन वन यू है, कार्बन ट्वेल्व यू है। कार्बन हम ट्वेल्व यू मान रहे हैं पूरा यूनिफाइड, तो carbon twelve unified mass, nitrogen fourteen unified mass, oxygen sixteen unified mass, sodium twenty three unified mass, magnesium twenty four unified mass, sulphur thirty two unified mass, chlorine thirty five point five unified mass, calcium forty unified mass. अच्छा, क्लोरीन की जब हम बात कर रहे हैं ये 35.5 है, क्यों? ये पॉइंट में कैसे आ गया? तो जब हम क्लोरीन को देखते हैं तो क्लोरीन भी, क्लोरीन के भी जो प्रकृति में आइसोटॉप्स समस्थानिक मिलते हैं। क्लोरीन भी दो रूपों में है, एक सी थर्टी फाइव है, एक सी सी एक सी एल थर्टी फाइव है, एक सी एल थर्टी सेवन है। तो क्लोरीन थर्टी फाइव और थर्टी सेवन दो प्रकृति में पाई जाती हैं, पर थर्टी फाइव का जो रेशियो है वो सेवेंटी फाइव परसेंट है और थर्टी सेवन जो है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है। ठीक है, तो इस तरीके से प्रकृति में ये दोनों इतनी बैलेंस में नहीं है, तो वैज्ञानिकों ने इनके एवरेज वैल्यू निकालकर 35.5 रखा। ठीक है, तो क्लोरीन का मास 35.5 यूनिफाइड मास के बराबर है। तो आज के इस पार्ट में हमने Atomic Mass कवर किया है। ठीक है बच्चों, अगर आपको ये वीडियो सही अच्छा लगा हो, स्टडी यूजफुल लगी हो, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.